हेलो फ्रेंड्स मैं हूरानी आपका अजब गजब चैनल में स्वागत है आज मैं आपको बताना चाहते हूं वाट्सअप के कुछ नए सेटिंग के बारे में जो वाट्सअप यूजर है उनके लिए ये बेहर जरूरी खबर है जी हाँ दोस्तो अगर आप चाहते हैं कि आपका वाट्सअप कोई आपके इजाज़त के भी नचेक ना करें या फिर उसको स्कैन करने से दूसरे के मुबायल में डाटा नहीं चला जाए तो आप ये सेटिंग आउन करना सीखिए इस वीडियो को देखने के बाद वाट्सअप हैकिंग को देखते हुए ये नया सेटिंग आया है सेक्यूर करने के लिए आए जानते हैं ये सेटिंग कैसे यान होगा आप अपना वाट्सअप ओपेन कीजिए और उसमें देखिए साइड में तीन दॉट वाला ऑप्शन होगा उस पे क्लिक करें फिर सेटिंग में क्लिक करें उसके बाद अकाउंट पे जब अकाउंट पे क्लिक करिएगा तो जो नया पेज खुलेगा उसमें two step verification को option होगा उस पे क्लिक करें फिर उसके बाद आप देखिएगा कि नया पेज खुलेगा और enable को option रहेगा तो उस enable पे क्लि आपके phone number को register करने के लिए WhatsApp से तो six digit का passcode देने के बाद confirmation code मागेगा तो फिर से वो same six digit वाला passcode देना है फिर next page खुलेगा और आपका email ID मागेगा जो आपका already email ID है वो देना है आप इस step को skip भी कर सकते हैं पर email ID देने से अच्छा होगा तो जब आप email ID डालिएगा वापिस से confirmation email ID मागेगा जिसमें आपको वही email ID देना है जो आप पहले statement दे चुके हैं उसके बाद safe कर दीजे save करने के बाद देखीगा कि done को option आएगा उस पे click करें आपका WhatsApp secure हो जाएगा और हाँ दोस्तों done पे click करते ही एक और page खुलेगा जिसमें तीन option होगा पहला disable इस option से आप अगर नहीं enable करना चाहते इस two step verification को तो वो लोग disable कर सकते हैं दूसरा change passcode इस option से आप अपना passcode चेंज भी कर सकते हैं तीसरा change email ID इस option से आप अपना email ID भी change कर सकते हैं अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो like किजिए और नए नए मज़दार जानकारियों के लिए इस channel को subscribe करें Thank you and bye bye